नमस्कार दर्शकों स्वागत आप सभी का सुशान सिंग राजपूत की मोत के बाद जिया खान की मा ने एक वीडियो शेयर किया है इस वीडियो में सलमान खान पर तमाम आरोप लगाए गए है क्या कुछ कहा जिया खान की मा ने देखिए दिवंगत एक्टरस जिया खान की मा रबीना अमीन ने एक वीडियो शेयर किया है इस वीडियो में उन्होंने सलमान खान के उपर गंभीर आरोप लगाए है सुशान सिंग राजपूत के निधन ने जहां फिल्म इंडस्टरी से जुड़ी कई बातों पर सवालिया निशान लगाए है वही कई लोग अपनी बात खुल कर सामने रखने के लिए भी आगे आ रही है जहां कुछ लोग अपने डिप्रेशन की बात को खुल कर सुईकार कर रही है तो वहीं दिवंगत एक्टरस जिया खान की मा रवीना अवीन ने एक वीडियो शियर किया है और इस वीडियो में सल्मान खान के उपर सूरज बंचोली के खिलाफ जाँच को प्रभावित करने के लिए अपने रसूख का इस्तेमाल करने का भी आरोप लगाया है आपको हम बता दे कि सुशान सिंग राजपूत की तरह ही कम उम्र में जिया खान ने आत्महत्या कर ली थी हालाकि जिया खान की मोद आज भी रहस्य बनी हुई है जो सुलज नहीं पाई है जिया का शव उनके मुंबई के जुहु स्थित घर में मिला था जिया खान के बॉइफ्रेंड रहे सुरज पंचोली पर अभी नेत्री को आत्महत्या के लिए उकसाने का आरोप लगा अब इतने सालों बाद जिया खान की मा ने सलमान खान पर सुरज पंचोली को बचाने के आरोप लगाए है उनका ये वीडियो खूब वाइरल हो रहा है जिया खान की मा रबीना अमीन इस वीडियो में सबसे पहले सुशाम सिंग राजपूत के निधन पर शोक जताती हैं और फिर कहती हैं कि बॉलिवूड में इस दादगिरी के खिलाफ जागना चाहिए बता दे कि जिया खान का 2013 में 25 सुवर्ष की उमर में निधन हो गया था पुलिस ने इसे आत्म हत्या बताया था वीडियो में रबीना कहती हैं बॉलिवूड को अब जागना होगा बॉलिवूड को इस दादगिरी को खत्म करना होगा मैं ये कहना चाहूंगी कि दादगिरी भी एक तरहा से किसी को मारने की तरह ही है जो कुछ भी अब हो रहा है वो मुझे 2015 की याद दिलाता है मुझे एक CBI अफसर ने लंदन से बुलाया था मैं उससे मिलने गई तो उसने मुझसे कहा था आप आज आओ हमें एक एहम सबूत मिला है मैं वहाँ पहुंची तो उसने मुझसे कहा सल्मान खान ने मुझे कॉल किया था वो रोजाना ही मुझे कॉल करते हैं और कहते हैं कि वो बहुत पैसा खर्च कर चुके हैं प्लीज सूरज बंचोली को प्रतारिक मत करना और इंटेरोगेट भी मत करना उसे चुना भी मत तो हम क्या कर सकते हैं मैड़ग वह बहुत हताश नजरा रहा था मैं इस मामले को दिल्ली में बैठी उच्च CBI अफसरों तक ले कर गई और मैंने इसकी शिकायत भी की अगर आप इस तरहां पैसे और अपनी ताकत का इस्तेमाल मत और जाच को प्रभावित करने के लिए करेंगे तो मुझे समझ नहीं आता कि बतोर सिटिजन हम कहां जाएंगे किसके पास जाएंगे मैं सर्व इतना ही कहना चाहूंगी कि खड़े होईए लड़े प्रदर्शन करें और बोलीवूट के इस जहरीले बरताव को खत्म करें